नमस्कार में बंधितावर अपनिसाय से दीवे 365 डिजितल जनोता खुटरोता कोई ब्रीखोद गेरांटी दिले कॉंग्रेसे सोर्कार गठन कोरार पिसोते जनोता ये लाफ कोरीबो ए खुबी धा घरन बना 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 जनोता रेकाल डिवे 3,500,000 कोई टॉका आर मोगिला रेकाल अट माहे कोट दिवे 2,000 कोई टॉका ए थे ब्रीखोद गेरांटी गांग्रेस सर् तरफ़र प्राइम खुट अरे गूटा पना ख बर जनाया से जोनाता कुत्र अटा कोई ब्रीथाद के रहे दिवले, कंगे सेख्ट और सरकार कथरूं कोरार पिस्टो ते जोनाता ये लाख कोरी बोई फुपीद घोर बोना बोले जोनाता रेकाउंट दिबो तीनी लाख पॉन्चास खजर टोका अरो आन खटे मोखीला रेकाउंट द माहे को दिबो तुई खासर कोई तो ब्रिध्धो बीधो बाद दिव बंगोई लाख कोडिबो सोई खाजर टोकार पेंचो अरो तीनी को यूली तो प्लोई बीना मुधिया तुपीद अरो आन खटे मास्खो तोका टे जिया खोबों केसी लिग अरे बोसरा जुई लाख नीबो नुआ जुबों जुबों जुबो तीक साकुरिगी पोसिस लाख तोका लुए के बीना मुलिया सिकी चार गेरान की दिले कॉंटिस अना ते कुनोर प्रबर्तन कोराख बुड़ो पुरोनी पेंशन नुट्बों करना तौक तेलेंग नर प्रसोते बार्खरियाना दखलोर लेक्षप कॉंग्रेस अर्याना भीदाख मुभा निर्वासुन अर्भावे कॉंग्रेस निर्वासुन इस्टखर प्रोका अरो बुट्टा देखी बोले प्रावबसे जोनोता फुत्र राथा कोई ब्रीखाद गेरंटी दिले इतिया कॉंग्रेस ते शर्कार गठान कोरार प्रिसाथे जोनोता लाफ कोरीबो ए बिखित खुबी पा घर बुना कोले जोनोता राथा कोंग्रेस ते शर्कार गठान कोरार प्रिसाथे जोनोता फुत्र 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 निवोनो जुबत्यूबुक्ति अल साकोरी दिमोबुली त्या प्रोटिस्ष्रति पोसिस लाख तोकालुए के बीना मुली असे किचार गेरांटी डिले कॉंग्रेसे उन्होर प्रबर्टन कोरा होब पुरोनी पेंसन निदी कोरना तक्ते लेंगानार पुच्छो ने बार हार खौर बना बुले जरूतार एकाउंटार दिबा तरिल्लगो ते मोखिला एकाउंटार मांके को दीखासर तोकाल दीबा और अमारसर मॉर्टक बाही पोर इसे खंडरापट को इसे हुना मभी सेरेश्टु आज हम जो साथ ग्यारेंटी जो हर्याना गवर्मेंट के और से अन ग्यारेंटी को हम ये लागू करेंगे और इसलिए हम इस ग्यारेंटी को रखे हैं नाम साथ वाईदे पक्के इरादे तो ये जो साथ वाईदे हैं उसके अलावा भी मैनिफेस्टो में जो हमारा कम से कम किरपन फेज का मेनिफेस्टो है वो तो बाद में हो लोग डीटेल उसको चंदीगड में आपको बताएंगे लेकिन ये जो वाइदे हैं हम इसको पक्का निबाएंगे इसके लिए आज ये ICC आफिस से ये घोशना कर रहे हैं जैसा कि पूरुवक्ता ने अपने इस पॉइंट को वो बताया है लेकिन मैं उतने तफ्सील में नहीं जाता मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि हमारे साथ पॉइंट जो है वाइदे जो है इसको हम खास कर साथ वर्ग में इसका बटवारा किया है एक तो मैलाओं को शक्ती हर मैने दो हजार रुपए देने का हम वाइदा कर रहे हैं और दो हजार रुपए दे कर हम रहेंगे हमारी सरकार आने के बाद 500 रुपए गैस सिलिंडर के लिए हम देएंगे और मोदी जी की सरकार बढ़ाते जाती है लेकिन हम उसको घटाते जाएंगे दूसरा है सामाजिक सुरक्षा को बल जैसा की बुड़ापा पेंशन है दिव्यांग पेंशन है विद्वा पेंशन है और ओल्ड पेंशन स्कीम यह इसको हम पूरा अनुस्ठान में लाएंगे उसको इंप्लिमेंट करेंगे और जिसका आकड़े उन्होंने बताया कि बुड़ापा पेंशन 6,000 करोड सारी 6,000 रुपे और दिव्यांग को 6,000 रुपे विद्वा पेंशन को 6,000 रुपे और OPC जो भी स्कीम है जो भी योजना है उसके तहट मिलेगा और थीसरा वाइदा है इवाओं को सुरक्षित भविश बर्ती विदान के तहट दो लाग पक्की नुक्री इवाओं को हम देंगे क्योंकि इतने सरकारी नुक्रियां खाली है वो कोई सरकार भर्ती नहीं कर रही देश में हमने पहले इससे पहले भी कहा कि सिर्फ सेंट्रल गवर्मेंट में कम से कम 30-35 लाख वेकेंसीज है सेंट्रल गवर्मेंट भर रही नहीं और हर स्टेट में जितने सरकारी नुक्रीज हैं वो भर्ती इसलिए नहीं कर रहे हैं कि केंदर सरकार के पास तनका देने के लिए पैसा नहीं है और ये जो इवाओं को हम ये नौकरी का वाइदा कर रहे हैं इसको हम दिभाएंगे हर परिवार को खुशाली के तरफ जाने के लिए 300 यूनीट की फ्री बिजली ठीक है ना? 300 300 यूनीट की फ्री बिजली और 25 लाख तक मुफ्त हिलाज जैसा की पहले हमारे भाई गयलोट ने राजस्तान में शुरू किया था वैसा आज फिर हम हर्याना में यही लागू करेंगे तो यह दूनू भी जो फ्री बिजली और मुफ्ति लाज यह बहुत ही पक्का है और गरीबों को इससे बहुत फाइदा होगा किसानों को भी फाइदा होगा और हमारा पांचवा जो है गरीबों को च्छत सवगज का प्लॉट और त्री पॉइंट फाइव लाक की लागत से दो कमरों को दो कमरों का मकान तो यह देखिए ज़रा यह कम होता है क्योंकि दोख में क्या करना उसके लिए बाद में सोची है क्योंकि पकाना किदर सोना किदर कम से कम एक किचन तो अगर रहा है तो उसको एड़ कर दीजी तो ना फिर ठीक है लेकिन देखी है मैं अब तो फिर वाइदा नहीं करता क्योंकि आप अपने बजट को देखकर यह वाइदे किये हैं तो इसलिए जब आपकी हालत सुद्रेगी तो उस पे विचार कीजिए फिर किसानों को समर्दी यह तो आप सभी को मालूम है हम भी लड़ रहे हैं राहूल गांदी जी भी MSP के लिए बहुत लड़े अभी भी लड़ रहे हैं उसके अलावा MSP की जो कानूनी ग्यारेंटी ह हैं उसके लिए हम पार्लमेंट में एलेक्शन में भी यह वाइदा किया था हमारे हर्याना कॉंग्रेस कमिटी के आज के नेता लोग भी इस हर्याना कॉंग्रेस का संकल पत्र में भी यह लिखा गया है तो इस MSP गैरेंटी का भी वो काम करेंगे आखरी में पिच्डों को अधिकार जातीगत सर्वे का जातीगत जनगर्णा करने का बात हम यह पार्लमेंट में भी उठाये थे और पार्लमेंट के चुनाव में भी हमने इसका परचार किया उसी डंग से यहां पर जो हमारे हरियाना में इसको जातीगत जनगर्णा की पूरी उन्होंने कोशिश करके वो जातीगत जनगर्णा इसलिए करेंगे कि हर कमुनिटी के लोकों को हर जाती के लोकों को वो कहां खड़े हैं वेलफेर स्कीम में उनका कहां स्तान है चाहे इनकम में क्या है और सिक्षन में क्या है नोकरियों में क्या है यह हर चीज अगर आपको मालुम होना है तो यह जाती जनगर्णा जरूरी है इसलिए वो काम हमारे कर्याना की कॉंग्रेस पार्टी कर रही है और ये वाइदा उन्होंने किया है और इसको हम अमल में लाएंगे आज